Hi everyone, welcome back to my channel. मेरा नाम अर्पिता है एंड आज ना मैं फिर से लेके जा रही हूँ। अगर आसपास में आपको जगह दिख रही है एंड टाइटल से तो आप समझ ही गए होंगे, हम जा रहे हैं majnu ka tilla एंड वहाँ पे हम ट्राई करने जा रहे हैं। एक बहुत ही ज़्यादा नया सा रेस्टोरेंट खुला है एंड उसमें ना बहुत ही मल्टीपल वैरायटी ऑफ क्विजीन्स हैं। तो चलिए पहले मैं आपको वहाँ लेके चलती हूँ और फिर आपको दिखाती हूँ कि वहाँ पे क्या क्या है। Let's go. ये साइन आपको अगर जाना पहचाना लग रहा होगा ना, तो बेसिकली ये गंगनाम रेस्टोरेंट जिसकी पहले मैंने वीडियो बना रखी है, वहीं पर ही उसी गली में आपको जाना है। और यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें और हैं जिनके बारे में मैंने बहुत सारी वीडियोस बना रखी हैं, आप चाहे तो देख सकते हैं, मैं लिंक कर दूँगी, वरना मेरी प्लेलिस्ट में जाके भी आप देख सकते हैं। एंड ये देखो हम पहुँच गए हैं। वो इतनी सुंदर सी बिल्डिंग है एंड यार मुझे ना लाइट्स इतनी ज़्यादा पसंद आती है कि मैं इस चीज़ को तो कैप्चर करने वाली ही थी। एंड ये तारा हाउस है, यहाँ हम पहुँच गए हैं। एंड ये जो आप राइट में देख रहे हो ना, हम यहाँ जाने वाले हैं, दिख रहा है वो देखो दो थकाली थाली है, अखूनी के अंदर मिल रही है। यहाँ पे बहुत सारे वैरायटी ऑफ क्विजीन्स हैं, मैं आपको आगे जाके मेन्यू भी दिखाऊंगी। फिलहाल अंदर चलते हैं एंड आपको लेके चलते हैं कौन से फ्लोर पे, थर्ड फ्लोर पर। So let's go. तो ये हम पहुंच गए हैं akhuni naga restaurant एंड आप देखो यार ये एंट्री कितनी ज़्यादा ऑथेंटिक एंड कितनी सुंदर लग रही है। मैं एक्सपेक्ट बिल्कुल भी नहीं कर रही थी। आप ये देखोगे जिस हिसाब से इन्होंने क्रिएटिविटी कर रखी है एंड इसे मड वाली वॉल टाइप बना रखा है एंड जिस हिसाब से बैम्बू की चीज़ें कर रखी है, this is so beautiful. And ये कितना अच्छा पोर्ट्रेट इन्होंने कर रखा है, मतलब आर्टिस्टिक तो बहुत ही सुंदर तरीके से कर रखा है। बट अब अंदर चलते हैं एंड कैसा है वो आपको लेके चलते हैं, दिखाते हैं। एंड ये देखो this is so beautiful. But मैं आपको मेन दिखाती हूँ क्या है एंड वो है ये, this is the entrance. यार ये जो ऊपर टोकरियाँ लगी हुई है ना, कितनी ज़्यादा सुंदर इन्होंने बना रखा है, मतलब ऐसे ऑथेंटिक वाइब नहीं आती है, काइंड ऑफ वैसा ही है। जैसे अगर आप इसको देखोगे ना और आपने मेरा गंगनम का रेस्टोरेंट का जो वीडियो है वो देख रखा होगा तो आपको थोड़ी बहुत सिमिलैरिटी दिखेगी। ये अंदर के इंफ्रास्ट्रक्चर पे और जैसे प्लेसमेंट हो रखी है, सिटिंग हल्की हल्की सिमिलर है बट कुछ कुछ डिफरेंट भी है। एंड सबसे बेस्ट है इसका इंटीरियर। जैसे आप देख रहे हो ये इन्होंने कितना अलग तरीके से, एकदम ऐसा लग रहा है जैसे मैं nagaland के किसी गांव में आ चुकी हूँ। एंड वहाँ पे ना अंदर पूरा मड वॉल्स वगैरह है एंड ट्राइबल्स की फ़ोटोज़ हैं। This is beautiful, बहुत ही सुंदर, एकदम ऐसा ऑथेंटिक वाइब आ रही है ना। बस अब मुझे इंटरेस्ट है कि यहाँ का खाना कैसा होगा। एंड अगर आपको पुराने मेरे वीडियोस देखने हैं नागा फूड पे तो आप जाके देख सकते हैं, मैं लिंक कर दूँगी। एंड ये रही जो प्लेस है जहाँ पे हम आराम से आके बैठेंगे।
एंड यहाँ पे भी जूते उतारो, आराम से बैठो। ऐसे काइंड ऑफ ये जो कॉन्सेप्ट होता है ना नीचे बैठने वाला, जैसे जापानीज़ रेस्टोरेंट में मैंने देखा है, कोरियन में देखा है, एंड अभी यहाँ पे नागा वाला ये पहली बार है जिसमें मैं ऐसा कॉन्सेप्ट देख रही हूँ। इससे पहले तो नॉर्मल सिटिंग ही होती थी। एंड ये देख लिया, अब आगे बढ़ते हैं। और ये रहा यहाँ का मेन्यू। एंड यहाँ पे ना देखो यार, पीछे का मुझे बैकग्राउंड बहुत ही ज़्यादा प्यारा लग रहा है। यहाँ का मेन्यू जो है ना, जैसे मैंने आपको बताया, बहुत डिफरेंट है। एंड वो इस वजह से है कि जैसे नाम जो है वो तो है akhuni naga restaurant, बट इसके अंदर में आप देखोगे ना, इसके मेन्यू पे ना यहाँ पे टिबेटन खाना है, नागा फूड है एंड nepali food है, मतलब ये तीनों वैरायटीज़ हैं। तो इस वजह से ना मैंने सोचा कि चलो यहाँ पे आ रखे हैं तो हर एक वैरायटी से कुछ कुछ चीज़ें तो हम उठा ही लेते हैं। तो इस बेस में मैं आपको जो आगे मेन्यू दिखाऊंगी ना, वो हमने नागा एंड नेपाली इन दोनों चीज़ों में हमने ट्राई कर रखा है। तो आगे बढ़ते हैं। एंड ये देखो, ये रहा प्रॉपर नेपाली मेन्यू, मतलब वहाँ पे जो आप देखे थे वो था Tibetan and Naga menu and ये है नेपाली मेन्यू। सो चलिए आगे बढ़ते हैं और आपको दिखाते हैं कि हमने क्या क्या ऑर्डर किया। Let's go. देखो नागा फूड में ना हमें ये समझ में नहीं आ रहा था कि हमें ट्राई करना क्या चाहिए एंड क्या चीज़ क्या रहेगी, because कुछ कुछ नाम ऐसे थे कि मतलब उसमें क्या चीज़ें हैं, थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा था। तो उसमें हमें शेफ़ ने हेल्प करी and that was so good of him. तो ये रहा हमारा सारा का सारा लंच। एंड अब हम स्टार्ट करते हैं। उससे पहले दिखाते हैं कि यहाँ पे हमें क्या क्या चीज़ें मिल रखी हैं। ये है chicken corn dog, ये है jhol momo, ये है चिकन थाली नागा वाली जिसके अंदर में उसकी बहुत सारी सब्जियां हैं जो मैं आपको आगे जाके दिखाऊंगी, fried chicken, kothey momo and lamb ribs. तो चलिए चलते हैं एंड खाना स्टार्ट करते हैं। Let's go. सबसे पहली डिश हम ट्राई करने जा रहे हैं lamb ribs एंड ये नागा स्पेशल क्विजीन है। एंड देखो यार, पहली बात तो ये आती है कि मैंने पहले जितनी बार naga cuisine ट्राई कर रखा है ना, उनका एक्सपीरियंस इतना ज़्यादा ख़ास मेरा नहीं था। एंड आप चाहे तो वो देख सकते हैं, मैं वीडियोस लिंक कर दूंगी। एंड ये हम ट्राई करने जा रहे हैं lamb ribs, जो कि मैंने lamb ribs अलग ट्राई कर रखी है बट नागा वाली मैंने ट्राई करनी रखी है। तो ये दोनों जो मिक्स हमने करा है, इसका एक्सपीरियंस देखो ऐसा था कि अच्छा समझ रही हूँ कि ये है क्या, कुछ तो हो रहा है, कुछ हो गया है, दो चार दिन से लगता है ऐसे, ओ my God ये क्या हो रहा है। इसमें ना एक अलग सा फर्मेंटेड टेस्ट था जो कि मैं एक्चुअली में बोलूँगी आपको अक्वायर करना पड़ेगा। That is एक ऐसा टेस्ट नहीं है कि आपको एकदम से पहली बार में समझ में आ जाएगा। ये बहुत ज़्यादा टोन डाउन था। मैंने इससे पहले जहाँ जहाँ ट्राई कर रखा है ना उसमें बहुत ही हैवी एकदम होता था, बट यहाँ पे टोन डाउन था। बट इसका आफ्टर टेस्ट भी ना एकदम वैसा ही आ रहा था फर्मेंटेड वाला। एंड लैम्प्स का तो आ रहा था, बट जो इसमें इतना पावरफुल जो इसका फर्मेंट बेस था ना वो बहुत ही ज़्यादा था कि मतलब मैं थोड़ा सा मुझे समझ में आ गया कि this I need to acquire, क्योंकि मुझे ऐसे तो समझ बिल्कुल नहीं आ रहा है। बट हाँ, this is so much authentic कि जिनको नागा फूड पसंद है वो ज़रूर आके यहाँ पे ये ट्राई कर सकते हैं, उनको बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। बट बाकी लोगों को अक्वायर करना पड़ेगा ये टेस्ट।
सो, मैंने देखा कि इनके नेपाली मेन्यू के अंदर में chicken corn dog था। तो यार मेरे अंदर का जो के-ड्रामा वाला कोरियन था उसने बोला कि यार ये ट्राई करना तो बनता ही है कि नेपाली corn dog कैसा होगा। तो ये हम पहली बाइट ले रहे हैं एंड देखने में ना ये एकदम नॉर्मल corn dog जैसा लग रहा है, बट ऐसा पकौड़ा टाइप का, बट खाने में this was so damn good. मतलब कि इससे अच्छा corn dog मैंने अभी तक नहीं खाया है। ऐसे क्रिस्पी बेस में अंदर से एकदम जूसी फिलिंग क्या मस्त डाल रखी थी। ऐसा लग रहा था कि जैसे ना चिकन कबाब के ऊपर में ना इन्होंने कोटिंग कर रखी है ऐसे क्रिस्पी क्रिस्पी वाली। बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा था एंड केचप और मस्टर्ड का कॉम्बिनेशन बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा था इसके साथ। All in all this was delicious, मतलब मस्ट ट्राई it out अगर आप यहाँ पे आओगे तो। अब जब मेन्यू में लिखा है fried chicken तो वो ट्राई करना तो बनता ही है एंड हमने ऑर्डर करा ये fried chicken, बट देखने में ना जो एक्सपेक्टेशन थी वो तो बिल्कुल भी नहीं था। बट जैसे बोलते हैं कि you should not जज a book by its cover, तो हमने सोचा कि यार ये पकौड़े टाइप का दिखने वाला fried chicken ट्राई करना ही चाहिए, जो एक्चुअली में पूरा ऐसा लग रहा था जैसे आलू का पकौड़ा है कोई। तो हमने ये पहली बाइट ली एंड <laughs> मुझे इतनी हंसी आ रही थी because ये लिटरली ऐसा लग रहा था जैसे कि इन्होंने बॉइल्ड चिकन लिया एंड उसके ऊपर में जो हम आलू के पकौड़े के ऊपर बेसन की कोटिंग नहीं डालते हैं, एकदम वही डाल रखी थी। अंदर इतना ब्लैंड था, इतना फीका था और ऊपर से सिर्फ बेसन का टेस्ट आ रहा था। मतलब चिकन और बेसन को कंबाइन कर दो, वो था ये। fried chicken तो बिल्कुल भी नहीं था, इसको चेंज करके नाम ये फ्राइड पकौड़ा <laughs> करना चाहिए चिकन वाला, मगर this is not fried chicken at all. So so, अब हम ट्राई करने जा रहे हैं हमारे नेपाली मेन्यू के अंदर में से चिकन कोथे मोमोज। एंड मेरा एक्सपीरियंस kothey momo पे बहुत ही ज़्यादा कुछ कुछ बार इतना मस्त अच्छा वाला हुआ है ना कि मैं बता नहीं सकती। एंड यहाँ पे ना उस एक्सपेक्टेशन को हटा दिया मैंने कि यार हर जगह का अलग प्रिपरेशन होती है, बट ये देखो ये जो जूस निकला था ना, इससे समझ में आ गया कि this is going to be a good delightful adventurous meal. Because जब आप ये kothey momo या कोई स्टीम मोमो अगर आप खाते हो ना, उसमें से जूस टपके ना, इसका मतलब ये है कि भाई क्या सही बना रखा है। इसका टेस्ट ऐसा था कि अंदर से बहुत ही जूसी था, फुल फिलिंग था, अंदर बहुत ही अच्छी तरह से स्टफिंग डाल रखी थी। बट ये चीज़ ज़रूर थी कि मैंने इससे अच्छा खा रखा है, बट हाँ यहाँ का अच्छा था। मुझे थोड़ा बैक पॉइंट ना इसका जो चटनी थी ना वो लगी थी, because वो थोड़ी ना अलग कड़वी टाइप की थी, स्पाइसी कड़वी ना पसंद नहीं आती मुझे, मगर बट हर इंसान का अलग टेस्ट होता है, किसी को कुछ अच्छा लगता है, किसी को कुछ अच्छा लगता है। तो मुझे ना कड़वी स्पाइसी चटनी अच्छी नहीं लगती। तो ऑल इन ऑल ये कोथे मोमोज बहुत ही ज़्यादा अच्छे थे, गुड प्रिपरेशन, अच्छे तरह से जूसी था, अंदर से स्टफिंग अच्छी थी, बट चटनी थोड़ी मेरे को अच्छी नहीं लगी। बट हाँ सबका अपना टेस्ट होता है। बट अगर आप यहाँ पे आए तो ट्राई कर सकते हैं इसको भी। नेक्स्ट पे चलते हैं अब।
तो नेपाली मेन्यू से अब हम ट्राई करने जा रहे हैं चिकन jhol momo. एंड जिन लोगों ने jhol momo ट्राई कर नहीं रखा है ना, उनको पक्का ट्राई करना चाहिए, because ये जो एक वैरायटी है ना, एक तो jhol momo की और एक kothey momo की, ये ना अगर आपने अच्छी जगह से खाया ना आपको मज़ा आ जाएगा। तो फ़िलहाल हम पहली बाइट लेने के लिए ना अलग से एक बाउल उठाएंगे एंड उसके अंदर में हम एक प्रॉपर पोर्शन अपना लेंगे जिसमें हम ग्रेवी भी डालेंगे एंड मोमो भी डालेंगे। एंड हम लेंगे अपनी पहली बाइट आराम से रख के ताकि गिर गिर ना जाए। एंड ये हमने पहले अपनी बाइट काटी एंड अंदर से देख रहे हैं ना जैसे इसकी फीलिंग अच्छी लग रही है, बट खा के देखते हैं कैसा है। एंड इसका जो टेस्ट था ना, ये ना एकदम पीनटी टेस्ट ज़्यादा आ रहा था, मतलब ऐसा लग रहा था मूंगफलियाँ इसमें भर भर के उसका टेस्ट आ रहा था। एंड इसमें ना ओवर पावरिंग दही की भी थी, मतलब पीनट और दही का दोनों का बहुत ही स्ट्रॉन्ग टेस्ट था इसके अंदर में। और इसके जो स्पाइसेस थे ना वो एकदम माइन्यूट से थे, बट इन दोनों का जो फ्लेवर था पीनट और दही का वो दोनों बहुत ही ज़्यादा था। इसके अंदर की फिलिंग अच्छी थी एंड जूसी भी ठीक था। तो all in all this was okay, इतना ज़्यादा मुझे ख़ास नहीं लगा, बट इसकी ग्रेवी का जो दरदरापन था ना वो अच्छा था। तो ऑल इन ऑल ये अच्छा था, not so good not so bad, okayish. अब हमारी लास्ट एंड फाइनल डिश है चिकन थाली नागा वाली। एंड ये ना बहुत सारी इसके साथ एक्स्ट्रा जो सब्जियां होती हैं, स्टार्टर्स होते हैं, वो सब मिल रहा है। एंड ये देखिए इसके साथ कैबेज भी है। एंड बेसिकली पूरा मैं आपको दिखाऊंगी क्या क्या चीज़ें हैं। तो इसके अंदर में ना सैलड है एंड सूप है एंड ग्रेवी है, दाल है, चटनी है, अचार है, चावल है एंड कैबेज जैसे मैंने बताया वो है। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं इसको। ये हम अपने चावल को सबसे पहले तो हम ट्राई करेंगे। ये डोम को मुझे बहुत ही सुंदर सा लगता है। अब डिसाइड करना कि सबसे पहले क्या लेना है, एक ये डिसीजन भी होता है, बट हम डिसाइड कर लिए और हम ट्राई करने जा रहे हैं एक चिकन करी। एंड ये हम इसकी पहला सूप लेंगे, सूप बोलेंगे ग्रेवी बोलेंगे, वो उठाएंगे एंड इसको हम डालेंगे अपने डोम पे। एंड उसके बाद में उसको हम तोड़ेंगे हल्का सा <laughs> इसको हम थोड़ा तोड़ेंगे, थोड़ा पोड़ेंगे एंड फिर हम उसको खाएंगे। एंड ये हम थोड़ी सी पहले बाइट लेंगे because धीरे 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 ही अक्वायरिंग टेस्ट है। तो टेस्ट में ये था कि अच्छा धीरे धीरे खाया मैंने, एकदम आराम से डाइजेस्ट किया। मतलब इसमें से ना जो फर्मेंटेड जो स्मेल थी ना और वो जो टेस्ट था, वो जो फ्रेगनेंस थी, वो आ रही थी हर एक बाइट के अंदर में। फिर हमने सोचा कि थोड़ा सा चिकन का पीस अलग से ट्राई करके देखते हैं कि वो कैसा है। तो ये हमने थोड़ा सा चिकन का पीस लिया एंड इसको हम खाएंगे। गिरे पड़े जा रहा था बट हमने फाइनली उसको उठा लिया। एंड ये हमारा पहला बाइट। एंड ऐसा था कि अच्छा अंदर से ना प्लेन ब्लैंड था और ग्रेवी ज़्यादा अंदर तक नहीं गई थी, तो मतलब बेसिकली खाने पे था, मतलब ऐसा नहीं था कि उसका आफ्टर टेस्ट बहुत ख़राब आ रहा है या उसका अलग से मेरे मुंह के अंदर में पूरा फर्मेंटेड टेस्ट आ रहा है। फिर हम आए दाल पे एंड ये दाल पे हम गए, एकदम घुटी हुई दाल थी, प्रॉपरली एकदम अच्छी तरह से मैश्ड अप थी। एंड ये हमने दाल चावल लिया एंड इसको हमने ट्राई किया। ये हमारी बाइट दाल चावल की। दाल चावल ना मुझे ऐसे कंफर्ट फूड टाइप वाला फील देता है एंड अच्छा लगा। It was like ah nice, good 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 good, something familiar, something tasty, not fermented, not अलग टाइप की after taste, so it was nice. And इसके बाद हम आए ये चटनी पे, जिसको एरुम्बा करके वो जो भैया थे उन्होंने बताया कि वो ये है। एंड इसमें ना खट्टापन था, एकदम आलू का टेस्ट था, हल्के टमाटर के साथ एकदम मस्त खट्टापन था, लिटिल बिट फर्मेंटेड सा टेस्ट था, बट अच्छा लग रहा था। एंड ये है सूप, और जो सूप आप देख रहे हो ना, मुझे तो ऐसा लग रहा था मंचाओ सूप दे रखा है, बट पी के देखा तो पता चला कि अच्छा ये ठंडा है। So this is basically cold manchow soup अगर आप इसको समझ रहे हो। और इसमें हल्का सा फर्मेंटेड टेस्ट था, बट स्पाइसी मस्त था, टेस्ट अच्छा आ रहा था, मतलब ऐसा नहीं था कि ओवर पावरिंग कोई भी चीज़ किसी पे थी, अच्छा सा एकदम full manchow soup with little bit of fermentation का टेस्ट आ रहा था, ठंडा, समझ रहे हो। अब आए हम अचार पे एंड ये जो अचार था, ये अचार का विचार बहुत ही ज़्यादा अच्छा था because अभी आप मेरे देखना, this was like oh क्या बात है, this is so damn delicious, बहुत ही ज़्यादा अच्छा था। एंड मैंने सोचा कि देखो यार खा तो इसको लिया ही है, बट अब इसको ना दाल चावल के साथ ट्राई करना बनता है, because जैसे बोलते हैं दाल चावल अचार, आम का अचार कॉम्बिनेशन आजा मेरे यार, मस्त होता है, बहुत ही ज़्यादा यमी। तो ये मैंने सोचा कि ट्राई करो, फुल कॉम्बिनेशन, लाइट सिंपल प्यारा प्यारा एंड बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा। This is like यम, बहुत ही ज़्यादा अच्छा था। एंड इसके साथ में इसके कुछ कुछ सैलड वैलेड भी दे रखा था इन्होंने, जो कि खाया, नॉर्मल सैलड था कुकुम्बर और टमाटर शमाटर वाला। एंड ये कैबेज दे रखा था, तो ये बॉइल्ड कैबेज था, मतलब हल्का सा क्रिस्पी भी था एंड बॉइल्ड था, तो एकदम प्रॉपर क्लियर था। एज सच में सिर्फ कैबेज का ही टेस्ट था और कुछ नहीं था। बट अचार was like literally U S P पूरी थाली में, मुझे तो मज़ा आ गया था इसको खा के। तो फ़िलहाल यहाँ पे कंप्लीट होता है मेरा वीडियो। कैसा लगा ये लंच आप मुझे ज़रूर बताना। प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, और हम जल्दी ऐसे बहुत ही इंटरेस्टिंग से वीडियोस दिखाएंगे। तब तक अपना ख्याल रखिए। Bye bye and take care.